Welcome to Pro Tips. Please like, share and subscribe.
बढ़िया डिविडेंड साढ़े इकतीस रुपए का डोल आउट करती हुई ये कंपनी। अच्छा, इसके अलावा अगला स्टॉक, अगला स्टॉक है Ambuja Cement. कुछ कहा गया वो पापा माल बेच रहे हैं, ऐसा कुछ बताया?
उस, उस पर तो मैंने कोई अपडेट नहीं देखा, लेकिन नंबर्स आप देखिएगा तो उम्मीद से बेहतर परफॉर्मेंस देखने को मिला है। चार सौ पचानवे करोड़ के आसपास का यहाँ पर कंपनी ने प्रॉफिट पोस्ट किया है। बढ़त नहीं है लेकिन उम्मीद से बेहतर आंकड़ा साबित हुआ है। पिछले क्वार्टर में याद रखिएगा जो प्रॉफिट का आंकड़ा था वो करीब करीब छह सौ चौसठ करोड़ के आसपास का था, तो करीब पच्चीस परसेंट तक का डिक्लाइन है, लेकिन उम्मीद से बेहतर आंकड़ा है। अब मार्जिन का आंकड़ा आप देख रहे हैं twenty six point nine percent से घटकर बीस परसेंट पर आया है, लेकिन बाजार का अनुमान था कि करीब अठारह परसेंट तक मार्जिन सिमट सकते हैं, वो नहीं हुआ है, ट्वेंटी परसेंट को मेंटेन किया है, वो पॉजिटिव है। दरअसल कंपनी ने एक strategy mass supply agreement sign की थी, उससे मार्जिन थोड़े से प्रोटेक्ट होते हुए दिखाई दिए हैं। रेवेन्यू के आधार पर देखिएगा कि आठ परसेंट तक का इजाफा, तीन हजार नौ सौ पच्चीस करोड़ का आंकड़ा। एबिटा लेवल पर मैं देख रही हूं करीब उन्नीस परसेंट तक की गिरावट देखने को मिली है। सेवन नाइंटी करोड़ का आंकड़ा आया है, लेकिन अनुमान सात सौ करोड़ तक इसके सिमटने का था। वॉल्यूम ग्रोथ तीन परसेंट के आसपास की रही है। Seven point four nine million ton company ने डिलीवर किया, लगभग seven point five million ton expectation था, ये सेवन पॉइंट फोर मिलियन टन के आसपास वॉल्यूम्स रहेंगे। तो आप ग्रोथ इतनी नहीं देखेंगे कंपैरेटिव में, लेकिन उम्मीद जो थी उससे काफी बेहतर प्रदर्शन कंपनी ने दिखाया है।
हम्म, उम्मीद से बेहतर प्रदर्शन। आ, इस पे मैं आता हूं बहेती साहब, आप चार्ट रेडी रखना। इस पे भी ब्रोकरेज आए क्या?
हाँ, ब्रोकरेजेस हैं, दो ब्रोकरेजेस हैं। सबसे पहले बोफा एमएल टारगेट 425 और अगर हम बात करें गोल्डमैन सैक्स की तो टारगेट 390। रिजल्ट्स अगर हम बात करें तो इंडस्ट्री लीडर्स के मुकाबले काफी गैप रिड्यूस हुआ है इस क्वार्टर में, ऐसा उनका मानना है। केपेक्स जो है इनका कैपेसिटी बढ़ाना 31 मिलियन टन से 40 मिलियन टन, वो एक, एक दो साल में बड़ा ट्रिगर हो सकता है कंपनी के लिए, ऐसा गोल्डमैन सैक्स का मानना है। और आगे चलते हुए जो पॉजिटिव सरप्राइज अर्निंग्स पे दी है, अगर वो कंटिन्यूड रहे तो यहाँ से काफी अच्छी अपसाइड देखने को मिल सकती है। ऑब्वियसली ट्रांजैक्शन जो हो रहा है उसके आ, अंदर अगर आप देखें तो स्टॉक ने काफी अच्छे रिटर्न्स दिए हैं, आ, लेकिन ब्रोकरेज को लगता है कि ऑपरेशनली भी कंपनी ने बेहतर किया है क्यू फोर में। और आशीष, जैसे आप हर्षदा को पूछ रहे थे, आज जो पेपर में हेडलाइन आई है वो ये आई है कि जेएसडब्ल्यू ग्रुप ने प्राइवेट इक्विटी इन्वेस्टर्स और बैंक्स को ऑलरेडी अप्रोच कर दिया, उनका अश्योरेंस ले लिया है कि अगर ये ट्रांजैक्शन होता है Ambuja Cement वाला तो जो बैकिंग होनी चाहिए वो बैकिंग हासिल हो सकती है। तो ये भी एक ट्रिगर है। येस्टरडे मुझे लगता है बिजनेस स्टैंडर्ड या कोई पेपर ने ये भी कहा था कि कुमार मंगलम बिरला ने भी बोली लगाई है, तो, तो ये थ्री वे रेस हो गई है अभी अदानी, बिरला और जेएसडब्ल्यू ग्रुप के बीच में।
जेएसडब्ल्यू ग्रुप। अच्छा, एलॉन मस्क ने ट्विटर खरीदा।
हाँ।
खरीदने के लिए चार बिलियन डॉलर का टेस्ला बेचा।
हाँ।
जेएसडब्ल्यू स्टील में भी माल छोड़ना पड़ेगा क्या प्रमोटर्स को?
तो अगर आप जेएसडब्ल्यू जेएसडब्ल्यू स्टील की बात करें तो स्टॉक ऑलरेडी नर्वस हो चुका है, चालीस पचास रुपए ऐसे भी स्टील साइकिल में गिर चुका है।
हाँ। हाँ हाँ।
आ, शायद आज आप ग्रासिम की बारी देखेंगे, आ, कल शायद आप अदानी एंटरप्राइज की बारी देखेंगे। तो ये डील जो फंडिंग करनी है आ, इसके ऊपर बड़ा क्वेश्चन मार्क रहेगा, क्योंकि पैंतीस हजार कैश आउटफ्लो डे वन को है और पैंतीस हजार करोड़ ओपन ऑफर के लिए तैयार करना पड़ेगा, तो सत्तर हजार करोड़ की डील है।
ये ये हाँ।
तो ऑब्वियसली एक कंपनी या एक प्रमोटर एंटिटी से तो आएगा नहीं पैसा, तो लिस्टेड एंटिटी से अगर आएगा तो ओवरहैंग बनेगा।
हम्म। ये ये ओवरहैंग बनेगा। अब देखते हैं ये रेस कैसी चलती है। इस पे फंडामेंटल व्यू लेना मुश्किल हो जाएगा क्योंकि ये स्टॉक दरअसल रिजल्ट्स नहीं, ये स्टॉक दरअसल इस इवेंट को डाइजेस्ट कर रहा है। ये वो स्टॉक है जो सब 300 रुपीस लेवल से इसी इवेंट के प्ले आउट होने की उम्मीद में 380 के आसपास के जोन्स पर आके खड़ा हो चुका है। तो रिजल्ट्स अच्छे हैं नो डाउट, लेकिन स्ट्रीट शायद बहुत हद तक डाइजेस्ट उस हॉल पापा के स्टेक को, होलसिम के स्टेक को जो बिकने की तैयारी हो रही है उसको डाइजेस्ट कर रहा है। तो ऐसे में बहेती साहब, कोई ट्रेड लोगे आप? ट्रेड लोगे तो तेजी की तरफ अभी भी दमखम नजर आता है स्टॉक में या हो चुका है एग्जॉशन नजर आना शुरू हो चुका है?
जी आशीष जी, काफ़ी स्ट्रेंथ दिख रही है चार्ट में, जिस हिसाब से स्टॉक ने 200 डेमा अप्रैल मंथ में क्रॉस किया और उसके बाद भी कंटिन्यूसली बाइंग इमर्ज हो रही है, तो हमें लगता है कि यहाँ से भी स्टॉक में और मोमेंटम देखने मिल सकता है। स्टॉक अभी भी काफ़ी नीचे है अपने 52 वीक हाई से, तो हमें लगता है कि ज़रूर स्टॉक में करंट लेवल पे भी एक पोजीशन बनाई जा सकती है। अगर आपका इजाज़त हो तो ये एक्चुअली।